हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? आ, स्वागत है आपका gs today पर। मैं ज्ञान प्रकाश झा आपके सामने हाजिर हूँ डेली current अफेयर्स में आज 2 जून की current affairs की क्लास लेकर। तो सभी बच्चे एक बार जल्दी से जुड़ जाएंगे, आ, जल्दी से वीडियो को एक बार लाइक कर देंगे, शेयर कर देंगे, फिर हम लोग स्टार्ट करेंगे आज के सेशन को और देखेंगे आज के न्यूज़ और उससे जुड़े हुए कुछ सवालों को। तो जितने भी बच्चे देख रहे हैं सभी बच्चे एक बार जल्दी से वीडियो को लाइक और शेयर कर दें, फिर हम लोग आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। ठीक है, गुड मॉर्निंग अक्की तिवारी जी, आशीष कुमार जी, नितांत कात्यान जी, नेहा शर्मा जी, अनिल कुमार गुप्ता जी, प्रियंका वर्मा जी, सोनू निगम जी, अर्पिता जी, ऋषभ मुखर्जी जी, सोनू डाल्टनगंज जी, बहुत बढ़िया, विवेक शर्मा जी। सभी बच्चे शेयर कर देंगे वीडियो को जल्दी से। और जो दोस्तों आप लोगों को पता है होना चाहिए कि ये जो आपको इसका pdf है कहाँ पर मिल जाएगा, telegram channel GS by Gyan Prakash Jha, ये टेलीग्राम चैनल है, आप इसे जाकर ज्वाइन कर लेंगे। यहाँ पर आपको क्लास का pdf कुछ समय के बाद मिल जाएगा। नमस्ते शिवम हापुड़ जी, सभी बच्चे वीडियो को शेयर कर देंगे। मन-, मिनेश साहू जी गुड मॉर्निंग। चलिए तो दोस्तों हम लोग स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। ठीक है, तो सबसे पहले जैसा हम लोग क्या करते हैं, न्यूज़ देखते हैं, फिर उससे रिलेटेड क्या सवाल देखते हैं कि कैसे सवाल यहाँ से पूछे जा सकते हैं। तो चलिए आज की न्यूज़ को हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो आज का सबसे पहला न्यूज़, आज का सबसे पहला न्यूज़ ये रहा। The central government has allocated, the central government has allocated rupees 1832 crore to Bihar and rupees 1407 crore to Assam under which mission? Jal Jeevan Mission. कल हम लोगों ने पढ़ा था कि छत्तीसगढ़ को अमाउंट क्या हुआ था, एलोकेट हुआ था, ठीक है ना। कल हम लोगों ने क्या पढ़ा था कि छत्तीसगढ़ को कुछ अमाउंट क्या हुआ था, एलोकेट हुआ था। और आज हम लोग देख रहे हैं कि बिहार को कितना 1832 करोड़ और असम को कितना 1407 करोड़ रुपए एलोकेट किए गए हैं। किस मिशन के तहत? जल जीवन मिशन के तहत। वही मिशन है जिसमें कि जो क्लीन ड्रिंकिंग वाटर हर घर तक पहुंचाना है, और इसका एम कब तक है? 2024 तक साफ स्वच्छ जल हर किसी के घर तक पहुंचाना, ये इसका क्या है, लक्ष्य है। क्लियर है पॉइंट? तो ये पहला हमारा आज का न्यूज़ था। हम लोग मूव करते हैं दूसरे न्यूज़ की तरफ। आज का दूसरा न्यूज़ आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा, ठीक है।
The SpaceX has become the SpaceX has become the first private rocket company to send astronaut to space. Space यानी कि स्पेस एक्स एक पहला कंपनी बन गया है, पहला प्राइवेट कंपनी बन गया है जिसने कि किसी एस्ट्रोनॉट को किसमें भेजा, स्पेस के कहां पर, इंटरनेशनल स्पेस सेंटर, ठीक है ना। इंटरनेशनल स्पेस सेंटर पर सबसे पहला व्यक्ति था जो कि सबसे पहला मतलब जो कंपनी है प्राइवेट कंपनी वो कौन है, स्पेस एक्स है। ये जो दोस्तों जिनको भेजा गया है उनका नाम क्या है, डॉग हर्ले और बॉब बैंकन। इन दोनों को इन्होंने क्या भेजा, कहां पर भेजा, मतलब अंतरिक्ष में भेजा है। स्पेसएक्स अंतरिक्ष यात्रियों को अंतरिक्ष में भेजने वाली पहली महि-, पहली निजी रॉकेट कंपनी बन गई है। कंपनी ने डग हर्ले और बॉब बेहनकेन को कहाँ भेजा, अंतरिक्ष में भेजा, याद रखेंगे, ठीक है। जब हम लोग बात करते हैं दोस्तों इस, जब हम लोग बात करते हैं इस स्पेस एक्स की, है ना, ये जो स्पेस एक्स है याद रखिएगा इसके जो फाउंडर हैं वो कौन है, एलॉन मस्क। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। ये कब बना, कब था, कब इसका फ-, मतलब, अ, स्थापना हुआ था इस स्पेस एक्स का, तो 6 मई 2002 को। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे, हॉथॉर्न कैलिफोर्निया यूएसए में क्या है इसका, इस स्पेस एक्स कंपनी का हेडक्वार्टर है। इस चीज़ को भी आपको याद रखना है। क्लियर है पॉइंट? तो ये सारी चीज़ें आपको क्या करनी है, याद रखनी है। कई बार पूछा गया है कि स्पेस एक्स के फाउंडर कौन है या एलॉन मस्क किस कंपनी के फाउंडर हैं, तो ये चीज़ आप याद रखेंगे, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कई बार पूछा जाता है स्पेस एक्स किस देश की मतलब, अ, क-, इस स्पेस, अ, कंपनी है, किस देश की है, तो आप लोग याद रखेंगे अमेरिका की है, ठीक है। शेयर और लाइक सभी बच्चे वीडियो को करते रहें ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है ना। ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग क्या करें, शेयर करें और सभी बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें। जो नए बच्चे देख रहे हैं वो चैनल को क्या कर लीजिए, सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो चलते हैं दोस्तों, हम लोग बात करते हैं इसके बाद तीसरे न्यूज़ की। तीसरा न्यूज़ आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा, global day of parents, global day of parents celebrated on first of June, यानी कि 1 जून को क्या मनाया गया, ग्लोबल डे ऑफ पेरेंट्स, यानी कि माता पिता के लिए वैश्विक दिवस कब मनाया गया, 1 जून को मनाया जाता है। और इस बार जो इसका थीम रहा है, appreciate all parents around the globe, around the world, यानी कि appreciate all parents around the globe, ये इसका क्या रहा है, इस वर्ष का थीम रहा है। इस चीज को आपको याद रखना है, ठीक है। क्लियर है पॉइंट? चलें आगे। तो ये दोस्तों इस आज का हमारा तीसरा न्यूज था। अगले मुद्दे की तरफ चलते हैं। अगला मुद्दा आपके स्क्रीन के ऊपर आज का ये रहा, याद रखिएगा Arun Singhal, Arun Singhal becomes chief executive officer of FSSAI, है ना। एफएसएसएआई के जो अरुण सिंघल है, एफएसएसएआई के क्या बने, मुख्य कार्यकारी अधिकारी बने। बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज है, इस चीज को आपको याद रखना है, ठीक है।
धन्यवाद अक्की तिवारी जी। शेयर करते रहें सभी बच्चे वीडियो को, ज़्यादा से ज़्यादा क्या करते रहें, शेयर और लाइक करते रहें। जब हम लोग दोस्तों एफएसएसआई की बात करते हैं, ये जो एफएसएसआई है, ये एफएसएसआई, ये आपका एफएसएसआई एक्ट 2006 के द्वारा, ठीक है, एक्ट याद रखेंगे कब आया था, 2006 में। और इस एक्ट के द्वारा इसकी स्थापना कब हुई, इसकी स्थापना हुई अगस्त 2011 में। कई बार एफएसएसएआई का फुल फॉर्म भी पूछा जाता है, तो याद रखिएगा इसका पूरा मतलब है food safety and standards authority of India, food safety and standards authority of India, ये आपका क्या है, इसका पूरा मतलब है। इसकी स्थापना जिस एक्ट के तहत हुई थी वो है एफएसएसएआई एक्ट 2006। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है दोस्तों, एफएसएसएआई का हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। और इसके जो चेयरपर्सन है, यानी कि जिसको जो चेयरपर्सन है, इसके जो अध्यक्ष हैं, उनका क्या नाम है, रीता तेवतिया। इस चीज को भी आपको याद रखना है, ठीक है। इसी तरह याद रखेंगे जो एफएओ है, एफएओ यानी कि फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, इसका हेडक्वार्टर है रोम, इटली में। इसी तरह याद रखेंगे आईसीएआर, आईकर, आईकर या Indian council of agriculture and research, इसका भी हेडक्वार्टर कहाँ पर है दोस्तों, इसका भी हेडक्वार्टर याद रखेंगे कहाँ पर है, न्यू दिल्ली में है। आईसीएआर या Indian council of agriculture and research. Clear है पॉइंट? बहुत अच्छे। तो दोस्तों सभी बच्चे वीडियो को क्या करें, शेयर करें, लाइक करें ज़्यादा से ज़्यादा। जो नए स्टूडेंट हैं वो क्या कर लें, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए तो अब हम लोग बात करते हैं दोस्तों इसके अगले न्यूज़ की। अगले न्यूज़ पर चलते हैं। आज का अगला news, P R Jaishankar, P R Jaishankar becomes managing director of IIFCL. P R Jaishankar becomes managing director of IIFCL, ठीक है। ये आईआईएफसीएल क्या है, तो याद रखिएगा आईआईएफसीएल की जब बात करते हैं तो इसका मतलब है India infrastructure finance company limited. क्या नाम है इस, क्या मतलब है इसका, India infrastructure finance company limited. इसके जो नए अध्यक्ष बनाए गए हैं, नए जो इसके प्रबंध निदेशक बनाए गए हैं, उनका नाम क्या है, उनका नाम है पी आर जयशंकर। इतना आपको याद रखना है। आईआईएफसीएल का पूरा मतलब क्या है, India infrastructure, India infrastructure finance company limited. यानी कि ये बड़े-बड़े जो मतलब, अ, इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनियां होती है उनको क्या करता है, ये फाइनेंस अवेलेबल कराता है। इस चीज़ को आपको याद रखना है। क्लियर है पॉइंट? बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे अर्पिता जी, रेशमा शेख जी, ठीक है, बिल्कुल। 2 जून को याद रखेंगे, जो आज 2 जून है, आज के दिन ही 2014 में, दो, आज के दिन ही 2014 में आंध्र प्रदेश से अलग कर कौन सा राज्य बनाया गया था, तेलंगाना बनाया गया था। तो आज तेलंगाना का स्थापना दिवस भी कब होता है, तेलंगाना का जो स्टेट हुड डे होता है वो कब होता है, वो होता है 2 जून को होता है, ठीक है ना। तेलंगाना की जो स्थापना हुई थी भारत के उनतीसवें राज्य के रूप में हुई थी 2 जून कब, 2014 को। इस चीज को भी आपको याद रखना है। क्लियर है पॉइंट? तो इसका सही उत्तर क्या है दोस्तों, इसका जो याद रखेंगे तो चलते हैं हम लोग इसके बाद अगले न्यूज की तरफ। अगला न्यूज आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा। Singer and music composer Wajid Khan, इनका डुओ हुआ करता था साजिद वाजिद, है ना, साजिद वाजिद ये इनका डुओ हुआ करता था, ठीक है। कई सारे इन्होंने शो भी जज किए हैं, कई सारे मतलब गाने भी गाए हैं इनके ऊपर, मतलब कह सकते हैं कि सलमान खान का क्या था, पूरा पूरा हाथ था। सलमान खान के मैक्सिमम गाने कंपोज करते थे ये, ठीक है, साजिद और वाजिद दोनों मिलकर। तो वाजिद जो थे इनमें, ये इनका क्या हो गया, निधन हो गया, इस चीज को आपको याद रखना है। क्लियर है। अब हम लोग बात करते हैं इसके अगले न्यूज की तरफ। अगला न्यूज आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा। Government to provide Kisan credit cards to one crore fifty lakh dairy farmers, यानी कि कितने डेयरी फार्मर्स को दिया जाएगा किसान क्रेडिट कार्ड। गवर्नमेंट जो है कितने डेयरी फार्मर्स को, तो एक करोड़ पचास लाख डेयरी फार्मर को कित-, क्या देगी, किसान क्रेडिट कार्ड देगी। और ये कब तक दिया जाएगा, तो जुलाई 2020 के एंड तक इतने क्रेडिट कार्ड एक करोड़ पचास लाख किसानों को दे दिए जाएंगे। एक करोड़ पचास लाख कैसे किसानों को, डेयरी किसानों को, ठीक है ना। क्लियर है पॉइंट। तो किसान क्रेडिट कार्ड क्या होता है, तो आप लोग जानते हैं केसीसी। केसीसी जो होता है इसमें किसानों को क्या होता है, सस्ते दरों पर क्या होता है, सस्ते दरों पर क्या होता है, कर्ज मिलता है। इसमें जो जनरली जो रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है इस केसीसी के अंदर वो कितना होता है, चार प्रतिशत के आसपास होता है। इस चीज को आपको याद रखना है, ठीक है। यानी कि यहाँ पर जो कितने करोड़ किसानों को दी जाएगी, तो याद रखिएगा एक करोड़ पचास लाख किसानों को दी जाएगी। और दोस्तों डेयरी प्रोडक्ट को बढ़ाने, बढ़ावा देने के लिए कौन सा एक आया था, ऑपरेशन फ्लड। ऑपरेशन फ्लड की शुरुआत की गई थी, या जिसे हम लोग कह सकते हैं व्हाइट रिवॉल्यूशन इंडिया में। हमारा प्रश्न है इस व्हाइट रिवॉल्यूशन को इंडिया में कब शुरू किया गया था। और आप लोग ये तो जानते हैं कि नेशनल डेयरी रिसर्च इंस्टीट्यूट ये कहाँ पर है, this is in Karnal Haryana में है, ये आप लोग जानते हैं, ठीक है। शेयर करते रहेंगे सभी बच्चे वीडियो को, ज़्यादा से ज़्यादा क्या करेंगे, शेयर करेंगे और लाइक करते रहेंगे, ठीक है। जो नए बच्चे देख रहे हैं वो क्या करेंगे, वो चैनल को सब्सक्राइब भी करेंगे। केसीसी का मतलब है किसान क्रेडिट कार्ड, देखिए लिखा हुआ है यहाँ पर, ठीक है ना, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, किसान क्रेडिट कार्ड। और ऐसा ही कार्ड मिलता है केसीसी में, है ना, रुपे कार्ड होता है। और रुपे कार्ड का मालिक आप लोगों को पता है, रुपे कार्ड का मालिक कौन है, तो आप लोग जानते हैं NPCI, national payment corporation of India, ये भी आप जानते हैं, ठीक है। हमारा प्रश्न ये ऑपरेशन फ्लड, इसकी शुरुआत कब हुई थी इंडिया के अंदर। ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए आप लोग वीडियो को, ठीक है। बहुत बढ़िया, ऋषभ मुखर्जी जी, सोनू जी, नेहा शर्मा जी, गौरव जी, प्रियंका जी।
हमारा प्रश्न है ऑपरेशन फ्लड यानी व्हाइट रिवॉल्यूशन, जिसके पिता वर्गीज कुरियन, ठीक है ना, हाँ, कब किया था तो भूलना नहीं है। नितांत कात्यायन जी बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं, याद रखेंगे बिल्कुल 1970 में किया था। कब किया था? इन 1970। और आप लोग जानते हैं, है ना, और आप लोग जानते हैं कि अभी अभी एनपीसीआई ने एक चैटबॉट भी शुरू किया था जिसका नाम क्या है? पाई। पाई चैटबॉट एनपीसीआई ने शुरू किया था। और ग्रीन रिवॉल्यूशन जो है दोस्तों वो कब शुरू हुआ है हमारे देश में? 1966-67 में, जिसके फादर कौन है? M S Viswanathan, M S, M S Swaminathan, Viswanathan नहीं, एम एस स्वामीनाथन जो है ये क्या है? ग्रीन रिवॉल्यूशन के पिता हैं हमारे देश में। जबकि पूरे वर्ल्ड में ग्रीन रिवॉल्यूशन के पिता किसे कहा जाता है? नॉर्मन बोरलॉग को कहा जाता है, नॉर्मन बोरलॉग को कहा जाता है। और बोरलॉग अवार्ड भी दिया जाता है, इसलिए किस क्षेत्र में? याद रखेंगे एग्रीकल्चर, कृषि के क्षेत्र में कौन सा सम्मान दिया जाता है? बोरलॉग सम्मान भी दिया जाता है, इस चीज़ को भी आपने याद रखना है, ठीक है। बात करते हैं दोस्तों अगले न्यूज़ की। आज का अगला न्यूज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, ये गवर्नमेंट स्कीम में काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, याद रखेंगे। Government unveils PM Svanidhi scheme. कौन सा scheme? PM Svanidhi scheme to provide affordable loan to street vendors. The scheme will target to benefit over 50 lakh street vendors who had been vending on or before 24th March this year in urban areas. The duration of the scheme is till March 2022. यानी कि सरकार ने स्ट्रीट वेंडर्स, जो कोविड नाइन्टीन है इसमें कई सारे स्ट्रीट वेंडर्स का क्या हो गया होगा, काम ठप हो गया होगा, तो इस स्ट्रीट वेंडर्स को अफोर्डेबल लोन प्रदान करने के लिए यानी कि सस्ते लोन देने के लिए पीएम स्वनिधि योजना की शुरुआत की गई है। यह योजना कितने से 50 लाख से अधिक स्ट्रीट वेंडर को लाभान्वित करने का लक्ष्य रखती है, जो इस साल 24 मार्च से पहले या शहरी इलाकों में घूम रहे थे। योजना की अवधि जो है बी मार्च 2022 तक है। इस चीज़ को आपने याद रखना। अब कोई अगर मान के चलिए अभी ये पीएम स्वनिधि स्कीम के तहत लोन लेने के लिए अभी वेंडरिंग करना स्टार्ट कर दे तो उनको ये नहीं मिलेगा। पहले कब से पहले, मार्च 24 मार्च या उससे पहले अगर कोई वेंडिंग कर रहा था तो उन स्ट्रीट वेंडर्स को क्या मिलेगा, इस पीएम स्वनिधि स्कीम के तहत क्या मिलेगा, सस्ता कर्ज मिलेगा, ठीक है। अब ये जो स्वनिधि, कई बार इस स्वनिधि का फुल फॉर्म भी आपसे पूछा जाएगा। ये जो स्वनिधि है इसका पूरा मतलब क्या है तो याद रखेंगे, स्ट्रीट वेंडर्स आत्मनिर्भर निधि, ठीक है ना। एस से देखिए क्या है स्ट्रीट, वी से क्या है वेंडर, ए से क्या है आत्मनिर्भर, और निधि से मतलब निधि, यानी कि स्वनिधि का पूरा मतलब क्या है, स्ट्रीट वेंडर्स आत्मनिर्भर निधि। क्लियर है पॉइंट यहां तक? तो इसका फुल फॉर्म भी आपसे पूछा जा सकता है। क्लियर है पॉइंट, समझ में आ रहा है सभी को?
हाँ जी, समझ में आ रहा है तो भाई साहब आप लोग शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा क्या करें, लाइक करते रहें। नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे अगले न्यूज़ की तरफ चलेंगे। अगला news, Prime Minister Narendra Modi launched, Prime Minister Narendra Modi launched technology based solution named as Champions for MSME sector today in New Delhi. ठीक है, champions which stands for, champion का जो पूरा मतलब है याद रखिए, creation and harmonious application of modern process for increasing the output and national strength. ये देखिए चैंपियंस का जनरली आपसे फुल फॉर्म तो नॉर्मली वन डे एग्जाम में पूछा नहीं जाएगा, ठीक है, लेकिन हाँ आपसे ये पूछा जाएगा कि प्राइम मिनिस्टर में हाल में एमएसएमई सेक्टर के लिए कौन सा टेक्नोलॉजी बेस्ड सॉल्यूशन लॉन्च किया, तो याद रखेंगे उसका क्या नाम है, चैंपियंस। या आपसे ऐसे प्रश्न पूछा जाएगा प्रधानमंत्री ने जो अभी अभी हाल में चैंपियंस नामक जो एक टेक्नोलॉजी बेस्ड सॉल्यूशन लॉन्च किया है वो किस सेक्टर के लिए लॉन्च किया है, एग्रीकल्चर सेक्टर के लिए, एमएसएमई सेक्टर के लिए, टेलीकॉम सेक्टर के लिए। ऐसे ही आपके पास सवाल रहेंगे। यानी कि ये जो ये मतलब कल लॉन्च किया गया है, है ना, इस चैंपियंस को तो याद रखिए। ये देखिए एमएसएमई सेक्टर का क्या है, एमएसएमई मिनिस्टर हैं हमारे ये नितिन गडकरी साहब, ठीक है। यहाँ पर ये चैंपियंस नामक वो लॉन्च किया गया है, इस चीज़ को आपको याद रखना है। कहाँ पर लॉन्च किया ये भी आपको याद रखना है, कहाँ पर लॉन्च किया गया, ये न्यू दिल्ली में लॉन्च किया गया। क्लियर है पॉइंट यहाँ तक, ये न्यूज समझ में सभी को आ गया। तो चलिए दोस्तों इसके बाद हम लोग बात करते हैं आज के अगले न्यूज की। Next news, DRDO, DRDO develops ultra Swachh, ultra Swachh to disinfect PP, इसके बाद electronic items and fabrics. DRDO ने पीपीई को, इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स को और फैब्रिक, फैब्रिक यानी कपड़ों को कीटाणु रहित करने के लिए यानी डिसइंफेक्ट करने के लिए एक अल्ट्रा स्वच्छ का क्या किया है, विकास किया है। तो आपसे अभी प्रश्न ऐसे पूछा जाएगा कि अल्ट्रा स्वच्छ का डेवलपमेंट किस एजेंसी के द्वारा किया गया है, याद रखना है। एमएसएमई सेक्टर नितांत कात्यायन जी, एमएसएमई सेक्टर जो होता है वो होता है micro small and medium enterprises, micro small and medium enterprises. ये जो हमारे देश के अंदर क्या है ना, जो छोटे-छोटे जो उद्योग होते हैं, छोटे मतलब सूक्ष्म लघु एवं मध्य जो उद्योग होते हैं उसे क्या कहते हैं हम लोग, एमएसएमई कहते हैं। एमएसएमई का कई बार फुल फॉर्म पूछा जा सकता है, पूछा जाता है कि micro small and medium enterprises, इसके बारे में आपसे पूछा जा सकता है। क्लियर है पॉइंट। यहाँ पर जब बात करते हैं दोस्तों डीआरडीओ की, तो डीआरडीओ की स्थापना याद रखेंगे कब हुई थी। डीआरडीओ जो स्थापित हुआ था 1958 में हुआ था। हेडक्वार्टर है इसका कहाँ पर, न्यू दिल्ली में, ठीक है। और इसके जो हेड हैं उनका नाम क्या है, जी सतीश रेड्डी। जी सतीश रेड्डी ये डीआरडीओ के क्या है, हेड हैं। इस चीज को याद रखना। डीआरडीओ का पूरा मतलब आपको पता है, defence research and development organisation, ये इसका पूरा मतलब है। क्लियर है पॉइंट? तो सभी बच्चे वीडियो को शेयर भी करते रहिए, लाइक भी करते रहिए, ज़्यादा से ज़्यादा जितने भी बच्चे देख रहे हैं वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा क्या करें, शेयर करें और लाइक करें। अगला सवाल, अगला न्यूज़ आज का आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा। साई, साई का मतलब क्या है, स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया, जिसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, न्यू दिल्ली में है ना। कहाँ पर, न्यू दिल्ली में भी कहाँ पर है तो आप लोग जानते हैं जालन स्टेडियम, ठीक है। यहाँ पर क्या है इसका साई का हेडक्वार्टर। साई का मतलब sports authority of India. Sports authority of India in collaboration with NSF national sports federation यानी राष्ट्रीय खेल संघ, इसके साथ launches India's first online coaching programme Khelo India e Pathshala, ठीक है। याद रखिएगा स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने नेशनल स्पोर्ट्स फेडरेशन के सहयोग से भारत का पहला ऑनलाइन कोचिंग कार्यक्रम खेलो इंडिया ई पाठशाला को क्या किया, शुरू किया। यानी कि आपसे प्रश्न पूछा जाएगा कि अभी अभी कौन सा ऑनलाइन कोचिंग कार्यक्रम स्पोर्ट्स के लिए शुरू किया गया है स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया के द्वारा, तो याद रखिएगा उसका नाम क्या है, खेलो इंडिया ई पाठशाला। क्लियर है पॉइंट? तो इसका तो इसके बाद चलेंगे हम लोग अगले न्यूज की तरफ चलते हैं। अगला न्यूज आपके स्क्रीन के ऊपर, American sprinter Bobby Moore, American sprinter Bobby Moore passed away at 84। इन्होंने एक किताब भी लिखी है स्पोर्ट्स इलस्ट्रेटेड, ये किताब लिखी है बॉबी मोरो ने। कब, 1957 में ये बुक लिखी, 1956 में ये बुक लिखी थी और इनका बुक 1957 में लॉन्च हुआ था, ठीक है। तो याद रखिएगा अमेरिकन स्प्रिंटर, ये जो बॉबी मोरो हैं ये क्या है, अमेरिकन स्प्रिंटर। स्प्रिंटर का मतलब होता है धावक, है ना। धावक जो होता है उसको क्या बोलते हैं, स्प्रिंटर कहते हैं। क्लियर है पॉइंट यहाँ तक? तो ये था हमारा अगला न्यूज। इसके बाद की बात करते हैं हम लोग अगले न्यूज की तरफ चलते हैं दोस्तों। तो अगला न्यूज है हमारा next news, IMD has warned that cyclone Nisarga likely to impact Mumbai, ठीक है। ये देखिए यहां पर देखिए ये इंडिया है, ठीक है ना। ये इंडिया की जब बात करते हैं तो ये इधर वाला जो ये पार्ट देख रहे हैं यहाँ पर ये क्या है, इस जगह पर क्या है हमारा मुंबई है, ठीक है ना। ये वाला जो पार्ट है यहीं पर क्या है, मुंबई है। और ये इधर वाला जो हिस्सा होता है ना, इधर वाले पार्ट को हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों, अरेबियन सी कहते हैं। और इधर वाले पार्ट को क्या कहते हैं, इधर जो होता है उसे क्या कहते हैं, बे ऑफ बंगाल कहते हैं, ठीक है। और यहाँ पर ये क्या है हमारा, ये जो श्रीलंका है और इस वाले पार्ट में यहाँ पर देखते हैं, यहाँ पर पाक स्ट्रेट है, यहाँ पर क्या है, पाक स्ट्रेट है। और यहीं पर आपका क्या है, इसी जगह पर आपका क्या है, gulf of Kutch, gulf sorry gulf of Mannar, Mannar की खाड़ी है, जो अपने जैव विविधता के लिए, जो अपने बायोडायवर्सिटी के लिए जाना जाता है, ठीक है। और वर्ल्ड बायोडायवर्सिटी डे कब मनाते हैं आप लोग कमेंट में बताइएगा। वर्ल्ड बायोडायवर्सिटी डे कब मनाते हैं? बिल्कुल रेशमा शेख जी, ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अगस्त को नेशनल स्पोर्ट्स डे मनाया जाता है, जबकि 28 फरवरी को क्या नेशनल साइंस डे मनाते हैं, ठीक है। बहुत अच्छे। <clears throat> हमारा प्रश्न है, सॉरी, वर्ल्ड बायोडाइवर्सिटी डे कब मनाया जाता है? ठीक है, बायोडाइवर्सिटी शब्द का प्रयोग सबसे पहले किया था किसने दोस्तों? तो याद रखना है ईओ विल्सन। ईओ विल्सन ने इस शब्द का प्रयोग सबसे पहले किया था। और याद रखिएगा यहाँ पर ये जो गल्फ ऑफ मन्नार है ना, मन्नार की खाड़ी, ये इसके लिए काफी प्रसिद्ध है। तो यहाँ पर देख रहे हैं आप ये जो, यहाँ पर एक जो साइक्लोन ये जो वो हो रहा है, ये इस साइक्लोन को क्या नाम दिया गया? निशाग्रा नाम दिया गया है। और ये मुंबई और गुजरात दोनों को क्या कर सकता है, ये टच कर सकता है। और यहाँ पर ये जो हिस्सा है ना, ये देखिए ये गुजरात है, है ना। और यहाँ पर ये जो पार्ट देख रहे हैं यहीं पर है क्या, यहीं पर है gulf of Kutch, gulf of Kutch है ये, यानी कि इसे कच्छ की खाड़ी कहते हैं। और सबसे पहले अकबर ने यहीं पर क्या देखा था, समुद्र को देखा था, ये भी आपको याद रखना है। ठीक है, क्लियर है पॉइंट? बिल्कुल। वर्ल्ड जो बायोडाइवर्सिटी डे है दोस्तों ये कब मनाया जाता है? 22 मई को। 22 अप्रैल को क्या मनाते हैं? वर्ल्ड अर्थ डे। 22 मार्च को क्या मनाते हैं? बिहार दिवस और वर्ल्ड वाटर डे, ये दोनों कब मनाया जाता है? 22 मार्च को मनाया जाता है। ठीक है, यहाँ पर जब बात करते हैं दोस्तों आईएमडी, आईएमडी यानी इंडिया मेटियोरोलॉजिकल डिपार्टमेंट, या इसे कहते हैं भारतीय मौसम विज्ञान विभाग, भारतीय मौसम विज्ञान विभाग कहा जाता है इसे। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है दोस्तों? इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। इसकी स्थापना कब हुई थी? 1875 में। और इसके हेड कौन है? तो डॉक्टर मृत्युंजय महापात्रा। ठीक है, इसका नाम क्या है इनका? डॉक्टर मृत्युंजय महापात्रा इनका नाम है। और याद रखिएगा दोस्तों मौसम विज्ञान दिवस ये कब मनाया जाता है? 23 मार्च को मनाया जाता है, विश्व वर्ल्ड मेटियोरोलॉजिकल डे, विश्व मौसम विज्ञान दिवस। जबकि एक चीज और आप याद रखेंगे दोस्तों, वर्ल्ड मेटियोरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन या विश्व मौसम विज्ञान विभाग, उसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? उसका हेडक्वार्टर है जेनेवा में। इस चीज को भी आप याद रखेंगे। क्लियर है पॉइंट? यहाँ तक सभी को समझ में आ गया है? यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है? ठीक है, बहुत बढ़िया, मजा आ रहा है दोस्तों। तो आप लोग वीडियो को क्या करें, शेयर करें और लाइक करें। Researchers of CMFRI, researchers of CMFRI have found a rare bandtail scorpion fish in Gulf of Mannar. यानी ये क्या कह रहा है ये न्यूज़ कि सीएमएफआरआई ने के शोधकर्ताओं ने मन्नार की खाड़ी में एक दुर्लभ बैंडटेल बिच्छू मछली की खोज की। ये देखिए, ये इस प्रकार का जो स्कॉर्पियन फिश होता है ना, इस प्रकार का स्कॉर्पियन फिश होता है। और अभी अभी मन्नार की खाड़ी में कहाँ के शोधकर्ताओं ने, सीएमएफआरआई इसके शोधकर्ताओं ने यहाँ पर क्या किया है, इसमें खोजा है कैसे एक स्कॉर्पियन फिश को। ये जो सीएमएफआरआई है इसका मतलब है central marine, central marine fish research institute, central marine fish research institute, ये इसका मतलब है, आप लोग जानते हैं। ठीक है, और इस central marine fish research institute जो है इसका हेडक्वार्टर याद रखेंगे कहाँ पर है, कोची, कोची केरला में इसका हेडक्वार्टर है, इस चीज़ को भी आपने याद रखना है। जबकि आप लोग जानते हैं नेशनल फिश रिसर्च इंस्टीट्यूट जो है सिंपली इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, its headquarter is in Hyderabad. Fish की स्टडी को क्या कहते हैं, इक्थायोलॉजी। इसके पालन को क्या कहा जाता है, पीसी कल्चर। और इसके पालन को, इसके उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए कौन सा दोस्तों रिवॉल्यूशन आया था, ब्लू रिवॉल्यूशन, जिसके फादर कौन है, हीरालाल चौधरी। ये सारे तथ्य आपको पता है, आप लोग जानते हैं, ठीक है। तो जितने भी बच्चे देख रहे हैं सभी बच्चे वीडियो को क्या करते रहिए, शेयर करते रहिए, लाइक करते रहिए। ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग क्या करें दोस्तों, वीडियो को शेयर करें जितने भी बच्चे देख रहे हैं। और जो नए बच्चे देख रहे हैं वो चैनल को क्या कर लें, सब्सक्राइब भी कर लें, ठीक है। जितने भी बच्चे देख रहे हैं सभी बच्चे वीडियो को क्या कीजिए, शेयर भी कीजिए। अगले न्यूज़ की तरफ चलते हैं। अगला news, Anita Kotwani becomes chief executive officer of Carat India. Carat India के मुख्य कार्यकारी अधिकारी किसको बनाया गया, अनीता कोटवानी को बनाया गया। याद रखना है, ये कैरेट जो होता है ना, कैरेट में हम लोग क्या करते हैं, गोल्ड की प्योरिटी को मेजर करते हैं, है ना। वही गोल्ड जिसका दोस्तों डिनोट करते हैं एयू से, जिसका एटॉमिक नंबर क्या है 79। और गोल्ड की प्योरिटी जो है वो किसमें मेजर की जाती है, कैरेट में। 24 कैरेट जो गोल्ड होता है वो सबसे क्या होता है, प्योर होता है। लेकिन जो 22 कैरेट गोल्ड होता है उसमें याद रखेंगे गोल्ड के साथ साथ क्या मिलाता है, कॉपर मिलाते हैं। किसके लिए, गोल्ड को थोड़ा सा क्या करने के लिए, हार्ड करने के लिए, ठीक है। और जो गोल्ड की प्योरिटी जिस डिवाइस से मेजर की जाती है उसे क्या कहते हैं दोस्तों, कैरेटोमीटर कहा जाता है। इस चीज को भी याद रखना है। हमारे देश के देश के अंदर गोल्ड के लिए जो कोलार गोल्ड फील्ड है कर्नाटका में, वो काफी क्या है, इंपॉर्टेंट है। सबसे ज्यादा जो सोने का उत्पादन होता है इसी रीजन में होता है, कोलार रीजन में, कहां पर, कर्नाटक में। ये चीज भी आपको याद रखना है। क्लियर है पॉइंट। तो इसके बाद हम लोग मूव करेंगे दोस्तों अगले न्यूज की तरफ। अगला न्यूज आपके स्क्रीन के ऊपर, नेक्स्ट न्यूज ये रहा, China object the presence of US THAAD missile in South Korea. ठीक है, थाड जो है, ये थाड, थाड का मतलब क्या है, terminal high altitude area defence missile. THAAD missile का पूरा मतलब याद रखिएगा, terminal high altitude, terminal high altitude area defence missile है। और ये जो है कैसा ट्रांसपोर्टेबल होता है और ग्राउंड बेस्ड क्या होता है, बैलिस्टिक मिसाइल डिफेंस सिस्टम है ये, ठीक है। यानी कि यूएस जो है कई कई जग, कई जगहों पर यूएस ने अपना क्या थाड मिसाइल लगा रखा है। तो चाइना जो है, चाइना क्या कर रहा है, उसका विरोध कर रहा है। आप जो है साउथ कोरिया में, चाइना ने क्या किया, जो अमेरिका ने थाड मिसाइल साउथ कोरिया में लगाया उसका विरोध कर रहा है कौन, चाइना, ठीक है। तो ये आपसे पूछा जा सकता है यहाँ पर कि कौन सा देश जो है साउथ कोरिया में यूएस के थाड मिसाइल के प्रेजेंस का विरोध कर रहा है, तो याद रखेंगे चाइना। कई बार यहाँ से आपसे ऐसे भी प्रश्न पूछा जा सकता है, ये जो थाड है, थाड का पूरा मतलब क्या है, तो थाड का पूरा मतलब है दोस्तों याद रखेंगे terminal high altitude defence missile. और थाड मिसाइल सबसे पहले जो अमेरिका ने डिप्लॉय किया था वो कहाँ पर, इसराइल में किया था, है ना। इसराइल वही इसराइल जहां का दोस्तों करेंसी क्या है, सेकल है, आप लोग इस चीज को जानते हैं, ठीक है।
क्लियर है पॉइंट? बिल्कुल, एक्वारेजिया में जो है गोल्ड पूरी तरह डिसॉल्व हो जाता है। श्रेष्ठ मुखर्जी जी, एक्वारेजिया जो बनता है एच सी एल और एच एन ओ थ्री, इसको थ्री इस टू वन में जब मिलाते हैं तब जाकर हमारा एक्वारेजिया बनता है, ठीक है। तो ये थे दोस्तों आज के हमारे पास न्यूज़ थे, ठीक है। आज के न्यूज़ को हम लोगों ने देखा। अब हम लोग बात करेंगे किसकी, आज के सवालों की, ठीक है। यहाँ तक अगर किसी को कोई दिक्कत है तो आप लोग बताएं, फिर हम लोग मूव करते हैं आज के क्वेश्चन पे, यहाँ से कैसे कैसे सवाल आपसे पूछे जा सकते हैं, ठीक है। यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत है तो बताएं, और दिक्कत नहीं है तो आप लोग वीडियो को क्या करें, शेयर करें, लाइक करें। जो नए बच्चे देख रहे हैं वो क्या करें, इसे सब्सक्राइब भी करना चैनल को, ठीक है। जो नए स्टूडेंट देख रहे हैं वो क्या कर लेंगे, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेंगे। हाँ वो बात तो है ही ऋषभ मुखर्जी जी, ठीक है, साउथ कोरिया का मैटर है, लेकिन चाइना की बात जानते ही हैं आप, ठीक है। साउथ कोरिया का सियोल, सियोल है गौरव जी, ठीक है। साउथ कोरिया का जो राजधानी है वो कहाँ है, सियोल, ठीक है। चलें आगे, यहाँ तक किसी को कोई डाउट तो नहीं है? बिल्कुल गोल्ड का और है ऑराइट, बहुत बढ़िया। सिल्वेनाइट भी गोल्ड का ही और है, सिल्वेनाइट। अच्छा रेशमा जी नेटवर्क बहुत बेकार है। चलें नेक्स्ट न्यूज़ पर चलें। हाँ लग रहा है थोड़ा सा कोल्ड तो हो गया है। चलिए तो सबसे पहला सवाल आज का आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा, Which has become the first private rocket company to send astronaut to space? ठीक, जो अंतरिक्ष यात्रियों को अंतरिक्ष में भेजने वाली पहली निजी रॉकेट कंपनी बन गई है अंतरिक्ष, स्पेसएक्स, बोइंग या एक्सकोर। गिलू शर्मा जी गुड मॉर्निंग, आप बहुत लेट हो चुकी हैं, आधे घंटे से ज़्यादा लेट हो चुकी हैं आप, है ना। हाँ आज न्यूज़ ज़्यादा था, ठीक है। और ये देखिए न्यूज़ क्या होता है ना सोनू जी, मैं जो मतलब क्या करता हूँ, जो भी सुबह छः बजे तक के अपडेटेड जितने भी न्यूज़ होते हैं, ठीक है, वो मैं सारा न्यूज़ क्या करता हूँ इसको आपको बता देता हूँ, ठीक है ना। सुबह छः बजे तक के जितने भी न्यूज़ होते हैं वो सारे न्यूज़ यहाँ पर क्या कहते हैं आपको मिल जाते हैं। यहाँ पर जो इसका सही उत्तर है क्या है दोस्तों, ये है option B, SpaceX is the right answer. और ये कहाँ का कंपनी है, यूएसए का कंपनी है।
अंतरिक्ष जो है दोस्तों ये याद रखेंगे इसरो का ही क्या है, बिजनेस विंग है अंतरिक्ष। अंतरिक्ष की जो पेरेंट कंपनी है वो क्या है, इसरो की ही पेरेंट कंपनी है अंतरिक्ष। ये बिजनेस पर्पज से अलग अलग कंट्री के लिए क्या करती है, मिसाइल्स का निर्माण करती है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। तो इसका सही उत्तर क्या है दोस्तों, it's correct answer is option B SpaceX is the right answer. हमारा प्रश्न है आपसे, मून पर पहुँचने वाले सबसे पहले व्यक्ति कौन थे, किसने सबसे पहले मून पर, मून पर सबसे पहले कौन व्यक्ति पहुँचे थे, आपको ये बताना है। बिल्कुल स्पेस एक्स के जो फाउंडर हैं उनका नाम है एलॉन मस्क। एलॉन मस्क जो है, ठीक है, बिल्कुल ऋषभ मुखर्जी जी, ठीक है, Raju Kumar ji science and tech भी कराएँगे, अलग से भी कराएँगे, चिंता मत कीजिए, ठीक है। हाँ, तो मून पर पहुँचने वाले सबसे पहले व्यक्ति कौन थे आप लोगों को ये बताना है, ठीक है। बहुत बढ़िया शुभम जी, सभी बच्चे बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं। शिवम महापुर जी, बिहार गौरव जी, रेशमा शेख जी, बिल्कुल इसका मून पर पहुँचने वाले जो सबसे पहले व्यक्ति नील आर्मस्ट्रॉन्ग, नील आर्मस्ट्रॉन्ग, ठीक है ना। और वन आर्मस्ट्रॉन्ग जो होता है याद रखिएगा, एंगस्ट्रॉम, यहाँ पर एक होता है एंगस्ट्रॉम होता है, एंगस्ट्रॉम जो होता है ये किसका यूनिट होता है, ये किसका डिस्टेंस का यूनिट होता है। और वन एंगस्ट्रॉम में कितने यूनिट होते, कितने वो मीटर होते हैं, ten to power minus ten metre होते हैं। एंगस्ट्रॉम में क्या मेजर करते हैं हम लोग, वेवलेंथ को मेजर करते हैं, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। तो ऐसी चीज़ों को क्या करना है आपको रिलेट करके रखना है। अगले सवाल पर चलते हैं। अगला सवाल, global day of parents celebrated on माता पिता का वैश्विक दिवस किस दिन मनाया जाता है? दो जून, एक जून, इकतीस मई या फिर चौदह जून। तो दो जून को क्या मनाया जाता है? तेलंगाना का foundation day, Telangana foundation day, क्योंकि इसी दिन दो हज़ार चौदह में तेलंगाना का क्या हुआ था, निर्माण हुआ था, किससे? आंध्र प्रदेश से अलग करके। जबकि आंध्र प्रदेश जो हुआ था, आंध्र प्रदेश कब बना था? नाइनटीन फिफ्टी थ्री में बना था, ठीक है। लिंग्विस्टिक बेसिस पर बनने वाला सबसे पहला राज्य था आंध्र प्रदेश। एक जून को क्या मनाता है? तो आप लोग जानते हैं इस दिन वर्ल्ड मिल्क डे मनाते हैं, हम लोगों ने पढ़ा था, ठीक है। और इसका थीम क्या था? Twentieth anniversary of world milk, twentieth anniversary of milk day है इसका क्या था, थीम था। थर्टी फर्स्ट मई को क्या मनाता है? तो आप लोग जानते हैं world anti world no tobacco day और नेशनल टोबैको रिसर्च इंस्टीट्यूट इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है दोस्तों? तो ये आप लोग जानते हैं, नेशनल टोबैको राजमुंद्री आंध्र प्रदेश में है। चौदह जून को क्या मनाता है आप लोगों को ये कमेंट में बताना है, चौदह जून को क्या मनाता है। इसका जवाब आप लोगों को पता है कि जो दो, जो मतलब जो ग्लोबल डे ऑफ पेरेंट्स जो मनाया जाता है वो कब मनाया जाता है? एक जून को मनाया जाता है, आप लोग जानते हैं, ठीक है, ठीक है, बिल्कुल रेशमा शेख जी। यहाँ पर हमारा प्रश्न है चौदह जून को क्या मनाया जाता है, जल्दी से आप लोग जवाब दें। और दोस्तों आप लोग वीडियो को, सेशन को क्या कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। जो नए छात्र देख रहे हैं वो क्या कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। जो नए स्टूडेंट देख रहे हैं वो इस चैनल को क्या कर लीजिए, सब्सक्राइब भी कर लीजिए, ठीक है।
बिल्कुल नेहा शर्मा जी, 12 मई को नर्स दिवस मनाया जाता है, बिल्कुल सही बता रही हैं आप। 14 जून को क्या मनाया जाता है आप लोगों को ये बताना है, ठीक है। 25 मई को कौन सा थायराइड डे मनाते हैं, ठीक है। 8 मई को कौन सा रेड क्रॉस डे मनाते हैं और 8 मई को ही क्या मनाया जाता है, थैलासेमिया डे भी मनाते हैं, ठीक है। जो 14 जून को क्या मनाया जाता है, वर्ल्ड ब्लड डोनर डे। कौन सा डे मनाया जाता है, वर्ल्ड ब्लड डोनर डे मनाया जाता है। और याद रखेंगे दोस्तों, यूनिवर्सल डोनर जो होता है वो ओ होता है, ओ में क्या ओ नेगेटिव, और यूनिवर्सल एक्सेप्टर क्या होता है ए बी, और ए बी में कौन, तो ए बी पॉजिटिव जो होता है यूनिवर्सल एक्सेप्टर होता है। इन सभी तथ्यों को भी आप याद रखेंगे। अगले मुद्दे पर चलते हैं दोस्तों। अगला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा, who becomes chief executive officer of FSSAI, ठीक है। एफएसएसआई के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर कौन बने हैं? रीता तेवतिया, सुभाष शर्मा, अरुण सिंघलिया, पीसी घोष। ठीक है, जल्दी से इसका आप लोग जवाब दें और शेयर भी करते रहें सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग, है ना, ज़्यादा से ज़्यादा सेशन को क्या कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। जो नए स्टूडेंट हैं वो क्या कर लें, सब्सक्राइब कर लें चैनल को, ठीक है ना। तो इसका आप लोगों को जवाब पता है। एफएसएसआई की स्थापना याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है, सीजीएल ने कई बार पूछा है और आगे भी पूछा जा सकता है 2011 अगस्त में, लेकिन एक्ट कब आया था, 2006 में, ठीक है। और याद रखिएगा इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में और रीता तेवतिया इसकी क्या है, चेयरपर्सन है। सीईओ कौन नियुक्त किया गया, अरुण सिंघल नियुक्त किए। ये PC Ghosh, Pinaki Chandra Ghosh, first Lokpal of India, Bharat के पहले क्या है, लोकपाल हैं कौन, पहले लोकपाल जो नियुक्त किए गए हैं वो कौन नियुक्त किए हैं, पीसी घोष नियुक्त किए गए हैं। इस चीज को याद रखना है। हमारे देश के जो चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ वो कौन है, आपको ये बताना है। हमारे देश के चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ कौन है, फटाफट जवाब दीजिएगा। चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ जल्दी से कमेंट में बताइए। Chief of defence staff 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 कौन है, ठीक, चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ कौन है आपको ये बताना है, ठीक है। बिल्कुल, food sample and standards authority of India, ये इसका पूरा मतलब है। बहुत बढ़िया नेहा शर्मा जी, बहुत अच्छे सोनू निगम जी, ये सब भूलेंगे नहीं आप, है ना, कभी भी स्थापना और एक्ट भूलेंगे नहीं। जैसे आरबीआई की स्थापना 1935 में, एक्ट कब 1934 में, ठीक है। ऐसे तथ्यों को बिल्कुल भी नहीं भूलना है, ठीक। बहुत बढ़िया शिवम हापुर जी, बहुत अच्छे ऋषभ जी, बहुत अच्छे टिकेंद्र साहू जी, बिहार गौरव जी, बहुत बढ़िया। याद रखेंगे चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ जो है दोस्तों वो कौन है, बिपिन रावत साहब हैं। इस चीज को आपको याद रखना है। तो चलिए चलते हैं इसके बाद अगले मुद्दे के ऊपर। अगला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर, PR Jaishankar becomes managing director of, PR Jaishankar किसके प्रबंध निदेशक बने हैं, एनसीएलटी। एनसीएलटी का पूरा मतलब national company law tribunal, NALSA, IIFCL या टेरी। फटाफट इसका आप लोग जवाब देंगे।
ठीक है, लोकपाल का मतलब होता है अम्बड्समैन, ठीक है ना। लोकपाल जो होता है ना उसको अंग्रेजी में अम्बड्समैन कहते हैं। अम्बड्समैन जो वर्ड है ये ऋषभ जी लिया गया है कहाँ से? ये लिया गया है स्विट्जरलैंड से। अम्बड्समैन जो वर्ड होता है लोकपाल, उसका मतलब होता है लोगों के पब्लिक के ग्रेवियंसेस का क्या करना, निपटारा करना, ठीक है ना। पब्लिक के शिकायतों का क्या करना, जन शिकायतों का निपटारा, ये एक्चुअली में लोकपाल का वर्क होता है, ठीक है। और भारत के जो सबसे पहले लोकपाल नियुक्त किए गए हैं उनका क्या नाम है? उनका नाम है पिनाकी चंद्र घोष, ठीक है। ऋषभ मुखर्जी जी। पी आर जयशंकर की बात करें तो ये किसके दोस्तों? I I F C L India infrastructure finance corporation limited, finance company limited, इसके हेड नियुक्त किए गए, इसके क्या एमडी मैनेजिंग डायरेक्टर नियुक्त किए गए हैं, याद रखिएगा। जबकि टेरी, टेरी का मतलब है दोस्तों the energy and the energy and research institute, इस टेरी का जो मुख्यालय है ये कहाँ पर है? इसका मुख्यालय भी याद रखेंगे न्यू दिल्ली में है। कहाँ पर है? न्यू दिल्ली में। न्यू दिल्ली में ही दोस्तों याद रखिएगा एनजीटी का मुख्यालय नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल, जिसकी स्थापना कब हुई थी? जिसकी स्थापना 2010 में थी। जबकि नीरी, नीरी का हेडक्वार्टर कहाँ पर है दोस्तों? नीरी का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? नागपुर में है। इस चीज को भी आपको याद रखना है। क्लियर है पॉइंट? तो चलते हैं इसके बाद हम लोग अगले आ, सवाल के ऊपर। अगला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा, government unveils which scheme to provide affordable loans to street vendors, यानी कि सरकार ने स्ट्रीट वेंडर्स को सस्ते दरों पर कर्ज उपलब्ध कराने के लिए कौन सी योजना शुरू करी है? जल्दी से इसका जवाब देंगे। और दोस्तों इसका पीडीएफ आपको मिलेगा कहां पर? GS by Gyan Prakash Jha Telegram channel आप लोग ज्वाइन कर लेंगे, यहां पर आपको क्या मिलेगा? इसका पीडीएफ मिलेगा। पीडीएफ के लिए आप लोग इस चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। डीआरडीओ का भी हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में, सेंट्रल रोड रिसर्च इंस्टीट्यूट भी कहां पर है? न्यू दिल्ली में है, याद रखिएगा। यहीं पर आपका है ना न्यू दिल्ली में ही ICAR Indian council of agriculture and research, इसका भी मुख्यालय कहां पर है? न्यू दिल्ली में है, ठीक ठीक है। जब हम लोग बात करते हैं government unveils which scheme to provide affordable loans to street vendors, तो हम लोग पता है क्या है, पीएम स्वनिधि, ठीक है। पीएम स्वनिधि यानी स्वनिधि का मतलब क्या है? स्ट्रीट वेंडर, स्ट्रीट ये वी होना चाहिए एक्चुअली, यहाँ पर वी होना चाहिए, स्ट्रीट वेंडर, स्ट्रीट वेंडर आत्मनिर्भर निधि, स्ट्रीट वेंडर आत्मनिर्भर निधि, ये इसका क्या है पूरा मतलब है, इस चीज को भी आपने याद रखना है। इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है D is the right answer, ठीक है। अगले उस पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हमारे स्क्रीन के ऊपर ये रहा, prime minister Narendra Modi launched which technology based solution for MSME sector. MSME minister कौन है? तो आप लोग जानते हैं नितिन गडकरी, ठीक है। रोडवे एंड हाईवे मिनिस्टर भी कौन है? गडकरी साहब ही हैं, ठीक है।
क्लियर है? तो ये एमएसएमई सेक्टर जो micro small and inter, medium enterprises, इसके लिए नरेंद्र मोदी साहब ने अभी कौन सा टेक्नोलॉजी बेस्ड सॉल्यूशन लॉन्च किया है? सशक्त मुद्रा, चैंपियंस या उद्योग? मुद्रा की जब बात करते हैं दोस्तों तो मुद्रा जो है micro micro unit development refinance agency है। Micro unit development refinance agency, ये इसका क्या मतलब है? मुद्रा का मतलब है, है ना। जब मुद्रा की बात करते हैं दोस्तों, अभी अभी सरकार ने मुद्रा शिशु लोन की शुरुआत करी, ठीक है, अभी हाल में मुद्रा शिशु लोन की शुरुआत करी है। और याद रखिएगा इसमें शिशु में तीन प्रकार के लोन दिए जाते हैं, शिशु, किशोर एंड तरुण। शिशु, किशोर एंड तरुण, ये तीन प्रकार के लोन दिए जाते हैं मुद्रा के तहत। शिशु में कितने तक का लोन दिया जाता है तो याद रखिएगा up to fifty thousand, up to fifty thousand का लोन दिया जाता है किसके तहत? शिशु के तहत। किशोर के तहत कितना दिया जाता है? पचास हजार से पाँच लाख तक का लोन दिया जाता है। और तरुण के तहत कितने तक का लोन दिया जाता है? तो इसमें पाँच से दस लाख तक का लोन दिया जाता है इस मुद्रा स्कीम के तहत। ये भी आपको याद रखना है। क्लियर है पॉइंट? यहाँ पर जब इस सवाल की सही उत्तर की बात करें तो इस सही सवाल का सही उत्तर क्या है? इस सवाल का सही उत्तर है दोस्तों option C, champions is the right answer. ठीक है ना, क्या है इसका? चैंपियन इसका सही उत्तर है। क्लियर है पॉइंट? कई बार आपसे मुद्रा का फुल फॉर्म पूछा जा सकता है। और अभी अभी चूंकि गवर्नमेंट ने मुद्रा शिशु लोन शुरू किया है, तो मुद्रा शिशु जो शुरू किया है जिसमें कि पचास हजार तक का लोन दिया जाता है, तो आपसे शिशु, किशोर, तरुण इसके बारे में भी पूछ सकते हैं। इन तथ्यों को भी आप याद रखेंगे कि शिशु के तहत कितना पचास हजार तक का लोन मिलता है मुद्रा स्कीम में, किशोर के तहत कितना पचास हजार से पांच लाख तक के बीच का लोन मिलता है, और तरुण के तहत कितना पांच से दस लाख तक का लोन मिलता है। ये जो माइक्रो है मुद्रा के तहत जो लोन मिलता है वो किसको? एग्जिस्टिंग बिजनेस जो है आपका, आपका कोई सलून चल रहा है, आपका कोई साइबर कैफे चल रहा है, आपका कोई ब्यूटी पार्लर चल रहा है, आपकी कोई साइकिल की दुकान है, या कोई भी आपका समोसे का दुकान है, किसी भी बिजनेस को, एग्जिस्टिंग बिजनेस को बढ़ाने के लिए क्या किया जाता है? मुद्रा के तहत लोन प्रोवाइड किया जाता है। इस चीज को आप याद रखेंगे। ठीक है, तो चलते हैं हम लोग इसके बाद अगले न्यूज की तरफ चलेंगे। अगला न्यूज आपके स्क्रीन के ऊपर, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा। Sprinter Bobby Moore passed away, he was from which country? Sprinter Bobby Moore का निधन हो गया, वह किस देश से थे? रसिया, कनाडा, यूएसए या ब्रिटेन से? ठीक है, जल्दी से इसका आप लोग जवाब देंगे। ठीक है, बिल्कुल आज के शहीदुद्दीन जी बिल्कुल सही उत्तर दे रहे हैं। सभी बच्चे वीडियो को क्या करें दोस्तों, शेयर भी करते रहिए, है ना। ज़्यादा से ज़्यादा क्या करें आप लोग, शेयर करें वीडियो को, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें। जो नए बच्चे हैं वो क्या करें, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, ठीक है ना, ताकि आपको ऐसे वीडियोस रेगुलर मिलते रहें।
यहाँ पर जब बात करते हैं दोस्तों स्प्रिंटर बॉबी मरो, इनका जो निधन हुआ ये कहाँ से थे? यूएसए से हैं, याद रखना है, यूएसए और कनाडा के बीच में ही विश्व की सबसे बड़ी अंतर्राष्ट्रीय सीमा, जिसका दोस्तों क्या नाम है, फोर्टी नाइन्थ पैरेलल, इन्हीं दोनों कंट्री के बीच में है। कनाडा जो है सबसे बड़ा, जो सबसे जो लार्जेस्ट, सबसे जो लार्जेस्ट कोस्ट लाइन जिस कंट्री का है वो कौन सा है दोस्तों, वो है हमारा कनाडा, है ना। कौन सा है? कनाडा है। इस चीज़ को आपको याद रखना है। और दोस्तों याद रखिएगा कनाडा का ही जो आइस हॉकी क्या है यहाँ का नेशनल गेम है। कनाडा का जो दोस्तों कैपिटल है ओटावा, ये यहाँ का क्या है, कैपिटल है। इस चीज़ को आपने याद रखना। रसिया की जब बात करते हैं तो यहाँ के संसद का नाम क्या है, यहाँ के पार्लियामेंट का डूमा, और इसकी करेंसी क्या है, रूबल। और दोस्तों याद रखेंगे व्लादिमीर पुतिन यहाँ के क्या है, राष्ट्रपति हैं। और रसिया का कैपिटल किधर है दोस्तों, मॉस्को। सबसे ज़्यादा जो टाइम जोन है वो कहाँ पर है दोस्तों, रसिया में। और क्षेत्रफल के अकॉर्डिंग सबसे बड़ा देश भी कौन सा है, रसिया, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। हमारा प्रश्न है आपसे, एक ग्रासलैंड होता है जो कि यूरोप और एशिया, एशिया के अंदर पाया जाता है, यूरेशिया। यूरेशिया में एक ग्रासलैंड पाया जाता है, उसका नाम क्या होता है आप लोगों को ये बताना है, ठीक है। हाँ बिल्कुल, माइक्रो, बिल्कुल सर्विस सेक्टर का भी ले सकता है उसमें आपका, लेकिन जो एमएसएमई के अंतर्गत होना चाहिए वो, ठीक है ना, वो एमएसएमई के अंतर्गत मतलब छोटे छो, सूक्ष्म उद्योग होने चाहिए, ठीक है ना, तभी ले सकते हैं। ऐसा कोई बड़ा मतलब बहुत बड़े कंपनी वाला नहीं ले सकता आके, ठीक है ना। नितांत कात्यायन जी, जो छोटे मोटे उद्योग वाले हैं, छोटे मोटे धंधे वाले हैं, उनको मिलता है उसके तहत लोन, ठीक है, और किसी भी सेक्टर का मिल सकता है, ये चीज आप याद रखें, ठीक है। नितांत जी, हमारा प्रश्न है आपसे, क्या प्रश्न था, मैं प्रश्न ही भूल गया। हाँ, यूरेशिया, यूरेशिया में कौन सा ग्रासलैंड पाया जाता है, तो याद रखना है उसका नाम है स्टेपीज। स्टेपीज जो ग्रासलैंड है ये कहाँ पर मिलता है, यूरेशिया में मिलता है। नेहा शर्मा जी ने बिल्कुल सही उत्तर दिया है, बहुत अच्छे। ऋषभ मुखर्जी जी ने बिल्कुल सही उत्तर दिया है, बहुत अच्छे। अर्पिता सरकार जी ने भी बिल्कुल सही उत्तर दिया है। तो स्टेपीज कहाँ पर मिलता है, यूरेशिया में मिलता है, याद रखेंगे। तो चलते हैं इसके बाद हम लोग अगले सवाल के ऊपर। अगला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा, IMD has warned that which cyclone likely to impact Mumbai. IMD ने चेतावनी दी है कि कौन सा चक्रवात मुंबई को प्रभावित करेगा, निशार्गा, अम्फान, निराशा या फिर फोन। फटाफट इसको आप लोग इसका जवाब दीजिएगा, जल्दी से जल्दी से आप लोग जवाब दें, और साथ साथ शेयर और लाइक भी करते रहे सभी बच्चे वीडियो को, ठीक है। नए बच्चे अगर कोई जुड़ रहे हैं तो वो क्या करें, चैनल को सब्सक्राइब भी करते रहें, ठीक है। आईएमडी की बात करते हैं तो आप लोग जानते हैं आईएमडी का हेडक्वार्टर कहाँ पर, न्यू दिल्ली में, ठीक है। मृत्युंजय महापात्र इसके हेड हैं, ठीक है। स्थापना कब, 1875 में।
है ना। जब बात करते हैं मुंबई की, मुंबई में ही दोस्तों ये किस द्वीप पर स्थित है, मुंबई किस द्वीप पर स्थित है, तो याद रखेंगे सालसेट द्वीप पर। इसे क्या कहते हैं, गेटवे ऑफ इंडिया कहते हैं, ठीक है। क्या कहा जाता है इसे, गेटवे ऑफ इंडिया कहा जाता है। अच्छा, हमारा प्रश्न है आपसे, ये क्वीन ऑफ अरेबियन सी किसे कहते हैं? क्वीन ऑफ अरेबियन सी, अरब सागर की रानी किसे कहा जाता है? ये किसका निकनाम है बता सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर याद रखेंगे दोस्तों मुंबई में ही कौन सा महोत्सव होता है, काला घोड़ा महोत्सव होता है, याद रखिएगा काला घोड़ा महोत्सव ये कहाँ पर, इसी मुंबई में होता है। इस चीज को भी आपको याद रखना है। जब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर कौन सा जो है आ, साइक्लोन, कौन सा, तो निशाग्र, निशाग्र साइक्लोन क्या करेगा, उसको टच करेगा किसे, मुंबई और थोड़ा बहुत गुजरात के इलाके को भी वो क्या कर सकता है, प्रभावित कर सकता है, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों हमारा प्रश्न है इंडिया के अंदर जो कोस्टल स्टेट है, कोस्टल स्टेट की संख्या कितनी है, भारत के अंदर किसने कितने तटीय राज्य हैं, आप लोगों को ये बताना है, जल्दी से बताइए, ठीक है। इसको इसको सिटी ऑफ सेवन आइलैंड कहा जाता है, मुंबई को सात द्वीपों का शहर कहा जाता है, city of seven island Mumbai को कहा जाता है, सात द्वीपों का शहर, ठीक है। हमारा प्रश्न है पहले तो क्वीन ऑफ अरेबियन सी किसे कहा जाता है, तो शुभम कुमार जी बिल्कुल सभी बच्चे सही जवाब दे रहे हैं। कोची जो है, कोची को क्या कहा जाता है, क्वीन ऑफ अरेबियन सी कहते हैं। और यहीं पर एक दोस्तों केरला में ही एक शहर है अलपूजा, अलपूजा नामक जो शहर है उसे कहा जाता है क्या, वेनिस ऑफ द ईस्ट कहते हैं। क्या बोलते हैं इसे, वेनिस ऑफ द ईस्ट कहा जाता है। इस चीज को भी आपने याद रखना है, किससे, अलपूजा को, ठीक है। याद रखिएगा दोस्तों यहां पर जो हमारा प्रश्न था कोस्टल स्टेट, कोस्टल स्टेट की संख्या कितनी है, तो सात नहीं बल्कि हमारे देश के अंदर कितने कोस्टल स्टेट हैं दोस्तों, याद रखेंगे नाइन कोस्टल स्टेट हैं। इस चीज को भी आपने याद रखना है, ठीक है। सोनू निगम जी सात नहीं है, नौ है, याद रखिएगा। प्रियंका वर्मा जी बिल्कुल सही उत्तर है, ऋषभ मुखर्जी जी, सनी कुमार जी, एस के सईदुद्दीन जी, शुभम कुमार जी, बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही उत्तर दे रहे हैं आप लोग। सेवन कोस्टल स्टेट हैं इंडिया के अंदर। और सबसे लंबा जो सबसे जो सबसे बड़ा जो सबसे लार्जेस्ट कोस्ट लाइन जो गुजरात का है, दूसरे नंबर पर कौन है, आंध्र प्रदेश, और सबसे छोटा कौन सा है, गोवा है। इस चीज को भी आपको याद रखना, सबसे छोटा जो कोस्ट लाइन है वो गोवा का है। अगले सवाल पर चलते हैं दोस्तों। अगला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा, who developed ultra Swachh to disinfect PP electronic item fabrics, PP electronic item की कपड़े कीटाणुरहित करने के लिए अल्ट्रा स्वच्छ को किसने विकसित किया? कीटाणु, कीटाणु की जब बात आती है इंसेक्ट, इंसेक्ट की जब बात आती है स्टडी को क्या कहते हैं, एंटोमोलॉजी कहते हैं, एंटोमोलॉजी। और जो इंसेक्ट होता है, इंसेक्ट सांस किससे लेता है दोस्तों, तो इंसेक्ट जो सांस लेता है वो लेता है ट्रैकिया, ट्रैकिया या जिसे हम लोग क्या कहते हैं विंड पाइप, उससे सांस लेता है। इस चीज को याद रखना है। रुड़की जब की जब बात करते हैं, यहाँ पर रुड़की से याद रखेंगे दोस्तों, यहाँ पर नेशनल वाटर रिसर्च इंस्टीट्यूट, राष्ट्रीय जल अनुसंधान संस्थान, ये कहाँ पर है, रुड़की में है। इसरो की बात करते हैं तो इसकी स्थापना 15 अगस्त 1969 को है ना। हेडक्वार्टर किधर है इसरो का, बेंगलुरु में है। और इसके जो हेड हैं उनका नाम क्या है, के सिवन ये भी आप याद रखेंगे। सीएसआईआर का पूरा मतलब पता है, council of scientific and Indian industrial research, ये इस सीएसआईआर का पूरा मतलब है, इस चीज को आपको याद रखना है, ठीक है। क्लियर है यहां तक? चलिए तो अब हम लोग बात करेंगे दोस्तों इसके अगले सवाल की। अगला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा, headquarter of CMFRI, headquarter of CMFRI central marine fish research institute, इसका हेडक्वार्टर कहां पर है आप लोगों को ये बताना है। कोची में, विशाखापत्तनम में, चेन्नई में या गोवा में, ठीक है। गोवा में क्या है दोस्तों, याद रखेंगे सेंट्रल मैरीटाइम रिसर्च इंस्टीट्यूट या national Indian Indian maritime institute जो है, भारतीय समुद्र विज्ञान संस्थान, ये कहाँ पर है दोस्तों? ये गोवा में है, है ना। सबसे पहली बात तो आप ये याद रखेंगे। चेन्नई की जब बात करते हैं दोस्तों तो देश का सबसे जो लंबा तट है मरीना बीच, ये कहाँ पर है? चेन्नई में ही है मरीना बीच, सबसे लॉन्गेस्ट जो मतलब आपका बीच है इंडिया का। जबकि बात करते हैं चेन्नई के अंदर ही दोस्तों याद रखेंगे यहीं पर क्या है, एस ए चिदम्बरम स्टेडियम है, ठीक है। चेन्नई में कौन सा एस ए चिदम्बरम स्टेडियम है, इस चीज को आपको याद रखना है। जब हम लोग बात करते हैं विशाखापत्तनम, यहीं पर दोस्तों नया जो अभी अभी जो मतलब वो बना है south coastal railway, south coastal railway दक्षिण तटीय रेलवे, इसका मुख्यालय कहाँ पर दोस्तों? इसी विशाखापत्तनम। और सेंट्रल मरीन फिशरीज इंस्टीट्यूट, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? कोची में। और यही कोची है दोस्तों जिसे हम लोग क्या कहते हैं, जिसे हम लोग कहते हैं क्वीन ऑफ अरबियन सी, या इसे ही अरब सागर की रानी भी कहा जाता है। बिल्कुल गौरव जी, दूध सागर फॉल है मांडवी नदी के ऊपर, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे, बिल्कुल सही जवाब देना। हमारा प्रश्न आपसे, arid arid forest research institute कहां पर है? एरिड फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट कहां पर है? फटाफट जवाब दीजिएगा। एरिड फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट, शुष्क वन अनुसंधान संस्थान कहां पर है? शुष्क वन अनुसंधान संस्थान कहां पर है, आप लोगों को यह बताना है। और शेयर सेशन को शेयर करते रहें, लाइक करते रहें, ठीक है। चिन्ना स्वामी स्टेडियम याद रखेंगे बेंगलुरु में है, ठीक है। ऐशबाग स्टेडियम कहां पर है? भोपाल में है, ठीक है। वानखेड़े कहां पर है? मुंबई में है, है ना। ग्रीन पार्क कहां पर है? कानपुर में है। एडन गार्डन कहां पर है? कोलकाता में है, ठीक है। बहुत बढ़िया देवेंद्र कुमार जी, बहुत अच्छे। हमारे पास जवाब आना शुरू हो चुका है। पंकज गुप्ता जी ने बिल्कुल सही जवाब दिया है, गौरव जी ने बिल्कुल सही जवाब दिया है, ऋषभ मुखर्जी जी ने बिल्कुल सही जवाब दिया है, नोवडी जी ने बिल्कुल सही जवाब दिया है, प्रियंका वर्मा जी ने सही जवाब दिया है, अर्पिता सरकार जी, नेहा शर्मा जी, सभी बच्चे बिल्कुल सही उत्तर दे रहे हैं। एरिड फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट यानी कि शुष्क वन अनुसंधान संस्थान, इसका मुख्यालय कहां पर? जोधपुर में। जबकि सिर्फ फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट अगर आपसे पूछा जाए, सिर्फ फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट, इसका मुख्यालय कहां पर? इसका हेडक्वार्टर जो है दोस्तों वो है देहरादून के अंदर। इस चीज को आपको याद रखना है। तो चलिए अगले न्यूज की तरफ चलते हैं। अगला अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर, which country object the presence of US THAAD missile in South Korea? कौन सा देश साउथ कोरिया में यूएस थाड मिसाइल की उपस्थिति मतलब उपस्थिति का विरोध किया है? विरोध किया है किसने?
विरोध किया? ठीक है, रसिया ने, इंडिया ने, चाइना ने या जापान ने। ठीक है, इंडिया और रसिया के बीच की अगर बात करें दोस्तों, भारत और रसिया के बीच में कौन सा एक्सरसाइज होता है? एक होता है इंदिरा, या जिसे हम लोग क्या कहते हैं एविया इंदिरा। एक होता है इंदिरा और दूसरा होता है एविया इंदिरा। ठीक है, भारत और चीन के बीच में जो दोस्तों एक्सरसाइज होता है वो कौन सा होता है? हैंड इन हैंड, ये आप लोग जानते हैं। ठीक है, भारत और जापान के बीच में कौन सा होता है आप लोगों को? एक तो होता है भारत और जापान के बीच में जाइमेक्स होता है, जापान इंडिया। ठीक है, मैरीटाइम एक्सरसाइज। दूसरा हमारा प्रश्न है इंडिया और जापान के बीच में और दूसरा कौन सा एक्सरसाइज होता है, यह आपको बताना है। ठीक है, मित्र शक्ति किसके किसके बीच में होता है? भारत और श्रीलंका के बीच में होता है। मैत्री किसके किसके बीच में? भारत और किसके किसके बीच में मैत्री होता है, यह आपको बताना है। ठीक है, सूर्य किरण किसके किसके बीच में? भारत और नेपाल के बीच में होता है, यह आपको याद रखना। मैत्री, मैत्री किसके किसके बीच में होता है, यह आपको बताना है। ठीक है, जल्दी से आप लोग बताएं। बहुत बढ़िया। इस सवाल का जो सही उत्तर आप लोग को पता है क्या है? चाइना। चाइना की राजधानी कहाँ? चाइना की राजधानी बीजिंग। बीजिंग में ही किसका headquarter? AIIB, Asia infrastructure investment bank, इसका मुख्यालय बीजिंग में, जबकि एनडीबी, एनडीबी का मुख्यालय कहाँ पर? शंघाई। एनडीबी का मुख्यालय कहाँ पर है? शंघाई में। चीन का शोक किसे कहते हैं? वांगहो। वांगहो रिवर को कहा जाता है चीन का शोक। और चीन के जो नदी है दोस्तों, चीन की जो सबसे लंबी नदी है वो कौन सी है? यांगसी। यांगसी नदी, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं? येलो रिवर भी कहते हैं, और वो एशिया का भी सबसे लंबा रिवर है। इस चीज को आपको याद रखना। जापान का कैपिटल कहाँ है? युआन है। जापान का कैपिटल कहाँ है? टोक्यो। इसकी करेंसी क्या है? येन। जबकि चाइना की करेंसी क्या है दोस्तों? युआन है। और आप जानते हैं चाइना की करेंसी को ही क्या कहा जाता है? रेनमिनबी भी कहते हैं, ये भी आपको याद रखना है। ठीक है, धर्मा गार्जन बिल्कुल याद रखेंगे। जापान और इंडिया के बीच में दूसरा जो एक्सरसाइज होता है उसका नाम क्या है? धर्मा गार्जन। धर्मा गार्जन ये भी किसके किसके बीच में होता है? ये भी इंडिया और जापान के बीच में होता है। मैत्री किसके किसके बीच का एक्सरसाइज बताइए। मैत्री, मैत्री किसके किसके बीच का एक्सरसाइज है? <clears throat> मित्र शक्ति तो भारत और किसके बीच में है? श्रीलंका के बीच में। मैत्री किसके किसके बीच में है बताइए। जितने भी बच्चे देख रहे हैं शेयर भी करते रहें सभी बच्चे दोस्तों वीडियो को। ठीक है, युद्ध अभ्यास याद रखेंगे इंडिया और यूएस के बीच में होता है। नोमैडिक एलिफेंट इंडिया मंगोलिया के बीच में होता है। ठीक है, जितने भी नाम मैं बता रहा हूं आप लोगों को याद रखना। नोमैडिक एलिफेंट किसके किसके बीच में? इंडिया और मंगोलिया के बीच में। युद्ध अभ्यास किसके किसके बीच में? इंडिया और यूएस के बीच में होता है। ठीक है, बहुत बढ़िया। अजय वारियर, अजय वारियर जो होता है भारत और ब्रिटेन के बीच में होता है, ठीक है। एक्वेरिन, एक्वेरिन जो होता है भारत और मालदीव के बीच में होता है। जो मैं बोल रहा हूं आप लोग लिख लेंगे इसे। एक्वेरिन भारत और किसके बीच में, भारत और किसके बीच में होता है एक्वेरिन? मालदीव के बीच में। वही मालदीव जिसका कैपिटल कहाँ है? माले। संप्रीति भारत और बांग्लादेश के बीच में होता है, ठीक है। संप्रीति भारत और बांग्लादेश के बीच में। बोल्ड कुरुक्षेत्र, बोल्ड कुरुक्षेत्र भारत और सिंगापुर के बीच में होता है, याद रखेंगे। गरुड़ शक्ति, गरुड़ शक्ति भारत और इंडोनेशिया के बीच में होता है, याद रखिएगा। गरुड़ शक्ति किसके बीच में? भारत और इंडोनेशिया के बीच में होता है, ठीक है। इसके बाद की बात करें तो याद रखना है दोस्तों, मित्र शक्ति आप लोगों को पता ही है। एक होता है अल नागा, अल नागा ये किसके किसके बीच में? इंडिया और ओमान के बीच में। वही ओमान जिसका दोस्तों कैपिटल कहाँ है? जिसका कैपिटल है ओमान, और जिसका कैपिटल है मस्कट, है ना। ओमान का कैपिटल किधर है? मस्कट। और भारत और ओमान के बीच में कौन सा एक्सरसाइज? अल नागा। उसी तरह याद रखेंगे खंजड़, खंजड़, खंजड़ जो होता है भारत और किर्गिस्तान के बीच में होता है, याद रखिएगा, ठीक है। इसी प्रकार दोस्तों याद रखेंगे आप लामितीय, लामितीय नामक जो एक्सरसाइज होता है, लामितीय, ये किसके किसके बीच में? भारत और सेशल्स के बीच में होता है। भारत और किसके बीच में? सेशल्स के बीच में कौन सा होता है? लामितीय होता है। इस चीज को भी आपको याद रखना है, ठीक है। और मैत्री जो होता है दोस्तों आप लोग याद रखेंगे भारत और किसके बीच में? भारत और थाईलैंड के बीच में। वही थाईलैंड जिसका दोस्तों क्या है, जिसका दोस्तों कैपिटल कहाँ है? थाईलैंड, जिसका कैपिटल है दोस्तों बैंकॉक। और हमारा प्रश्न है आपसे थाईलैंड की करेंसी, करेंसी ऑफ थाईलैंड क्या है? थाईलैंड की करेंसी क्या है आप लोगों को ये बताना है। जल्दी से आप लोग जवाब देंगे। थाईलैंड की करेंसी क्या है? देखिए तो इंपॉर्टेंट जितने भी एक्सरसाइज हैं जो कि आपके अलग अलग एग्जाम में पूछे गए हैं, ऑलमोस्ट मैंने सबका नाम ले लिया है, ठीक है। तो जब भी आप नोट्स बनाएंगे तो ये सारे पॉइंट को आप लिख लेंगे, ठीक है ना। क्लियर है पॉइंट। लामित्य जो है भारत और सेशल्स के बीच में है, ठीक है। सूर्य किरण इंडिया और नेपाल के बीच में है, ठीक है। हरिमाऊ शक्ति इंडिया और मलेशिया के बीच में है गौरव जी, ठीक है। इंडिया और मलेशिया के बीच में हरिमाऊ शक्ति, ठीक है। <laughs> चलिए तो हमारा प्रश्न है कि थाईलैंड की करेंसी का क्या नाम है? What is currency of Thailand? जल्दी से जवाब दीजिएगा। करेंसी ऑफ थाईलैंड, तो जवाब आना शुरू भी हो चुका है। बहुत शानदार जवाब दे, दे रहे हैं आप लोग। बहुत बहुत is the currency of Thailand, बहुत बढ़िया, ठीक है, वेरी गुड। चलिए तो हम लोग बात करते हैं दोस्तों इसके बाद आज के अब क्वेश्चन ऑफ डे की। आज का क्वेश्चन ऑफ डे आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा, इसका आप लोग जवाब दीजिएगा जल्दी से फटाफट। और इसी तरह शेयर करते रहें, लाइक करते रहें, जो नए बच्चे हैं दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करते रहें। ये सेशन जो है ना, ये कहने के लिए इसमें 20 25 15 15 के आसपास क्वेश्चन होते हैं। एक्चुअली ये ऑलमोस्ट आपके प्रतिदिन ही आपके 70 से 80 या 100 के क्वेश्चन के आसपास को कवर करता है एक सेशन। तो इस तथ्य को आप याद रखेंगे, ठीक है।
चलिए तो इसका आप लोग जवाब देंगे। Total number of biosphere reserve in India, Bharat में बायोस्फीयर रिजर्व की कुल संख्या कितनी है? जल्दी से जवाब देंगे इसका आप लोग। भारत में कुल कितने बायोस्फीयर रिजर्व हैं? हमारे पास जवाब आना शुरू हो चुका है। बिहार गौरव जी, ऋषभ मुखर्जी जी दस बता रहे हैं। ऋषभ मुखर्जी जी आपसे ऐसे गलती कैसे हो रही है? हाँ बताइए। प्रियंका वर्मा जी बहुत बढ़िया, देवेंद्र कुमार जी, नितांत जी, अर्पिता जी बहुत अच्छे, ठीक है, बहुत अच्छे। सोनू निगम जी बहुत बढ़िया, गौरव जी, नेहा शर्मा जी बहुत बढ़िया, टेक्निकल कुमार जी, शिवम हापुर जी, ठीक है। तो इसका जो सही उत्तर है दोस्तों याद रखेंगे वो कौन सा है? अट्ठारह, ठीक है ना। भारत में जो कुल बायोस्फीयर रिजर्व हैं अट्ठारह हैं। जैसे कुछ के नाम है नीलगिरी है, नंदा देवी है, है ना, अचनकमार है, है ना, नंदा देवी है ना, इसके बाद अचनकमार है, है ना, अगस्त मलाई है, अगस्त मलाई, सुंदरबन है, है ना। तो ऐसे कई सारे हैं, ठीक है। किसी दिन मैं पूरे जितने भी आ, मतलब बायोस्फीयर रिजर्व हैं इंडिया में कौन कहाँ पर हैं ये आपको करवा देंगे, ठीक है। ऐसे जब स्टेट वगैरह करेंगे तो आपको साथ साथ हो जाएगा, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। और ये नीलगिरी जो है याद रखेंगे इसकी स्थापना 1986 में हुई थी और ये भारत का फर्स्ट बायोस्फीयर रिजर्व है, फर्स्ट बायोस्फीयर रिजर्व है इंडिया का। कौन सा? नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व आपको याद रखना है। और इसी नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व में दोस्तों कौन सी जनजाति निवास करती है, तो आप लोगों को ये भी याद रखना है टोडा। टोडा नामक जनजाति जो है यहीं पर निवास करती है, आपको ये याद रखना है। जबकि एक जनजाति होती है दोस्तों सेंटिनलीज, जो कहाँ पर दोस्तों मिलती है, यह अंडमान और निकोबार में मिलती है। और एक जनजाति होती है डोंगरिया कोंध, ये कहाँ पर मिलती है दोस्तों, ये मिलती है उड़ीसा में। इस तथ्य को भी आपको याद रखना है। क्लियर है पॉइंट? अच्छा, हड़बड़ी में दिया आपने, कोई बात नहीं, हड़बड़ी एग्जाम में नहीं करना है, वहाँ आराम से सोच विचार के जवाब देना है, ठीक है मुखर्जी साहब। चलिए तो दोस्तों आज के लिए हमारे यही प्रश्न थे। इसका पीडीएफ आपको, आप लोगों को पता है कहाँ मिलेगा, इस टेलीग्राम चैनल पर आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा जिसका नाम है जीएस बाय ज्ञान प्रकाश झा। इस GS by Gyan Prakash Jha Telegram channel पर आपको क्या मिल जाएगा, पीडीएफ। तो इसको सेशन को दोस्तों आप लोग क्या करेंगे, लाइक करेंगे। जो नए बच्चे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और जो कई जो दोस्तों हैं वीडियो को क्या कर लेंगे, शेयर कर देंगे, ठीक है। तो फिर से हम लोग मिलेंगे 11 बजे इंडियन पॉलिटी की क्लास लेकर, जिसमें दोस्तों हम लोग देखेंगे आज इंडिया के पार्लियामेंट्री कमिटीज के बारे में, जो संसदीय समितियां हैं, संसदीय समितियों की चर्चा करेंगे आज की क्लास में। तो सभी बच्चे 11 बजे मिलेंगे, फिर रात में आपके 9 बजे वही जो साइंस के 3000 प्लस क्वेश्चन की सीरीज चल रही है वो आपकी चलती रहती है, ठीक है। <laughs> <laughs> चलिए ठीक है, तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, बाकी मिलते हैं हम लोग। हाँ करवा दिया जाएगा अजय भदौरिया जी, आप टेंशन नहीं लाएं, करवा देंगे पूरा मंथली करंट अफेयर्स भी वहाँ से लेके मई तक का करवा देंगे, ठीक है। और किसी का कोई डाउट है तो आप लोग पूछ लीजिए। धन्यवाद मिस्टर नोबडी जी। किसी का कोई डाउट है तो पूछ लें, अदरवाइज हम लोग मिलेंगे कब, फिर से ग्यारह बजे मिलेंगे, ठीक है, इंडियन पॉलिटी की क्लास में। चलिए तो मिलते हैं थैंक ग्यारह बजे। तब तक के लिए सभी को इसी तरह सभी लोग पढ़ते रहें, हंसते रहें, स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें एंड सभी को have a good day, bye bye and take care.